Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको कुर्ती में invisible zip लगाने का बहुत ही आसान तरीका बताने वाली हूँ। ये देखिए, यहाँ पर मैंने एक कुर्ती कटिंग कर ली है। आप देख सकते हैं अंदर की तरफ मैंने सीधी साइड रखी है और उल्टी तरफ मैंने मेजरमेंट डालकर इसकी कटिंग कर ली है। तो ये देखिए, ये जो हमारा फ्रंट आर्म होल है, तो ये फ्रंट पार्ट है, तो इसे हम हटा देते हैं। ये हमारी कुर्ती का बैक पार्ट है, तो इसी में हम invisible zip लगाएंगे। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने छोटे साइज़ की एक invisible zip ले ली है। इनविजिबल जो जिप होती है वो सामने की तरफ एकदम प्लेन होती है और पीछे की तरफ ये हल्की सी उभरी हुई होती है। तो यहाँ पर मैंने छोटी जिप ली है, आप अपने पसंद से बड़ी जिप भी ले सकते हैं। सबसे पहले हम पीछे का गला ड्रॉ कर लेते हैं। इसके लिए मैंने चौड़ाई ली है ढाई इंच और पीछे का मेरा गला है छः इंच, तो हम उसमें हाफ इंच मिलाएंगे लूजिंग मार्जिन के लिए। तो साढ़े छः इंच पर हम मार्किंग कर देंगे। यहाँ से भी ढाई इंच की चौड़ाई ले लेंगे और इस तरीके से एक बॉक्स बना लेंगे। इसके बाद इसी कॉर्नर से हम हाफ इंच पर एक निशान लगा देंगे और इस तरीके से पीछे का गले का शेप ड्रॉ कर लेंगे। इसके बाद हम गले की कटिंग कर लेंगे। ये देखिए, पीछे का गला मैंने कट कर लिया है। अगर आप चाहें तो यहाँ पर स्क्वायर शेप का भी गला कट कर सकते हैं। अब हम यहाँ पर जिप अटैच करेंगे। इसके लिए हम सबसे पहले जिप का मेजरमेंट ले लेंगे। तो ये देखिए, यहाँ तक हमारी जिप आने वाली है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जिप को इस तरीके से ओपन करके देख लेंगे। आप देख सकते हैं यहीं तक हमारी जिप खुलती है। तो यहाँ पर हम एक चौक से निशान लगा लेंगे। इसके बाद जिप को बंद कर देंगे और फिर से इसे मेजर कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं इस निशान तक ही हमारी जिप आने वाली है। तो इसी तरीके से कपड़े के ऊपर भी हम निशान लगा लेते हैं ताकि हम परफेक्ट नाप ले सकें। अगर आपको बड़ी जिप लगानी है तो वो भी मैं आपको बता देती हूँ। ये जो हमारी सीट राउंड की लाइन होती है उसके ऊपर दो इंच ऊपर तक आप जिप लगा सकते हैं। इसके नीचे आप जिप नहीं लगाएं, नहीं तो हमारी जो जिप होती है वो कुर्ती पहनने के बाद उठी उठी लगती है, फिर वो अच्छी नहीं लगती है। ये देखिए, यहाँ तक हमारा जिप का निशान है, तो हम इसे मेजर कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं ये परफेक्ट आठ इंच हमारा जिप का मेजरमेंट आ रहा है। तो अब हम आठ इंच की ही जिप लगाएंगे। ये देखिए, जिप लगाने के लिए मैंने एक कपड़े की पट्टी निकाल ली है। इस पट्टी की चौड़ाई है तीन इंच। इसकी लंबाई भी मैं आपको बता देती हूँ। अगर हमारी जिप आठ इंच है तो हमें उसमें दो इंच एक्स्ट्रा ले लेना है। तो हम यहाँ पर दस इंच की पट्टी लेंगे। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर दस इंच की पट्टी ले ली है।
हम ये पट्टी ऐसे ही डायरेक्ट नहीं लगाएंगे, हम इसके ऊपर चिपकाने वाला जो कैनवास पेपर होता है उसे हम इसके ऊपर प्रेस करके चिपका देंगे। ये देखिए, उसी साइज़ का मैंने कैनवास पेपर भी कट कर लिया है। अब हम इस्त्री की मदद से इसे अच्छे से चिपका लेंगे। कैनवास पेपर लगाने से हमें जिप लगाने में ज़्यादा परेशानी भी नहीं होती है और इसकी फिनिशिंग भी बहुत ही अच्छी तरीके से आ जाती है। ये आप देख सकते हैं, मैंने कैनवास पेपर अच्छी तरीके से चिपका लिया है। तो चलिए अब मैं आपको कुर्ती में जिप अटैच करके दिखा देती हूँ। तो ये देखिए, ये हमारी जिप है, इसे हम अटैच करने वाले हैं और ये हमारा कपड़े की पट्टी है जिस पर हमने कैनवास पेपर चिपका कर तैयार कर लिया है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस पट्टी के दोनों किनारों पर पाव इंच कपड़े को फोल्ड करके इसके ऊपर एक एक सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए, दोनों तरफ सिलाई लगाकर हमने इसे रेडी कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसे सेंटर से अच्छे से फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए, मैंने इसके ऊपर हल्की सी इस्त्री भी घुमा दी है ताकि ये जो हमारी बीच की फोल्डिंग लाइन है वो हमें अच्छे से दिखे। तो ये देखिए, ये हमारी कुर्ती है। सबसे पहले हम कुर्ती को इस तरीके से सीधा कर लेंगे। जिप हमें उल्टी तरफ लगानी है तो इसलिए कुर्ती को मैंने उल्टा कर लिया है। अब ये देखिए, ये जो हमारी सेंटर की लाइन है उसे हम अच्छे से ड्रॉ कर लेंगे ताकि हमें जिप लगाने में परेशानी ना हो। ये देखिए, ये जो हमारी पट्टी है तो ये पट्टी के जो सेंटर पर हम एक क्या करेंगे, एक हल्का सा कट का निशान लगा लेंगे ताकि इसे जोड़ने में हमें आसानी हो। अब हम क्या करेंगे, इस पट्टी को कुर्ती के इस तरीके से नीचे डाल देंगे, यानी कि जो हमारी कुर्ती की सीधी साइड है और पट्टी की सीधी साइड, ये एक ही साइड में आनी चाहिए। तो इस तरीके से हमें सेंटर टू सेंटर मिला देना है। ये कट पट्टी का सेंटर और कुर्ती का सेंटर हमें अच्छे से मिला लेना है। अब हमें इस लाइन के दोनों तरफ एक एक सिलाई लगाकर इसे जॉइंट कर लेना है। और ये देखिए, इसी निशान तक हमें सिलाई लगानी है क्योंकि यहीं तक हमारी जिप खुलने वाली है। तो इस लाइन जो ये जो हमारी लाइन है इसके दोनों तरफ हम एक एक सिलाई लगाएंगे और दोनों के बीच में जो गैप आने वाला है वो पाव इंच का ही होना चाहिए। और ये देखिए, इस तरीके से नीचे की तरफ आप चौक से या पेन से इस तरीके से एक वी का शेप बना लीजिए क्योंकि हमें जो सिलाई लगानी है वो नीचे की तरफ तिरछी आनी चाहिए। तो ये देखिए, यहाँ से हम सिलाई लगाएंगे, इस पॉइंट पर हमें तिरछा कर लेना है और इसी तरीके से ऊपर की तरफ सिलाई ले जानी है। तो इसी तरीके से हम सिलाई लगा लेंगे।
सिलाई लगाते समय आपको एक बात का ज़रूर ध्यान रखना चाहिए कि दोनों सिलाई के बीच में जो गैप होता है वो केवल पाव इंच का ही होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, नहीं तो हमारी जो ज़िप है उसकी फिनिशिंग अच्छी नहीं आएगी। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं मैंने इसमें दोनों तरफ अच्छे से सिलाई लगा ली है और इसमें ज़्यादा गैप भी नहीं रखा है। अब हम इसे सेंटर से कट कर लेंगे। जहाँ तक हमारा पॉइंट है वहीं तक हमें कट कर लेना है, सिलाई के ऊपर कैंची नहीं चलानी है। तो ये देखिए, हमने इसे अच्छे तरीके से कट कर लिया है। अब हम कुर्ती को पलटी कर देंगे। ये देखिए, ये जो हमारी पट्टियां हैं उनके ऊपर हम इस तरीके से नाखून लगा लेंगे ताकि ये पीछे की तरफ अच्छे तरीके से फोल्ड हो जाए। ये आप देख सकते हैं कितनी आसानी से ये पीछे की तरफ फोल्ड हो गई। आप इसे प्रेस की मदद से अच्छे तरीके से सेट कर लीजिएगा। ये देखिए, मैंने इसे अच्छे तरीके से सेट कर लिया है। तो अब हम इसमें जिप अटैच करेंगे। तो ये देखिए, ये जो हमारी invisible zip होती है इसे कंसील जिप भी कहते हैं। तो ये सीधी साइड पर प्लेन होती है और रॉन्ग साइड में थोड़ी सी उभरी हुई होती है। इस जिप को हमें रॉन्ग साइड से जॉइंट करना होता है। तो आप देख सकते हैं पट्टी को मैंने इस तरीके से ओपन कर लिया है और इस पट्टी का जो जॉइंट की सिलाई होती है उसी जॉइंट पर हमें ये जिप उल्टी तरफ से रखनी है और जिप के किनारे से हमें सिलाई लगा लेनी है। जिप के ऊपर जो हम पहली सिलाई लगाएंगे वो जिप के एकदम किनारे से ही लगानी है। आप देख सकते हैं हमने सिर्फ पट्टी के ऊपर ही सिलाई लगानी है, कुर्ती के ऊपर सिलाई बिल्कुल भी नहीं आएगी। तो अभी आप देख सकते हैं नीचे की तरफ अब जब जाएंगे तो जिप को हल्का सा बंद कर लेंगे और पूरी जिप में सिलाई लगा लेंगे। अभी आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर अच्छे से सिलाई लगा। अभी मैं आपको दिखा देती हूँ कि ये पलटने के बाद कैसी दिखेगी। तो ये देखिए, इस तरीके से जब हम पट्टी पलट देंगे तो हमारी जिप बिल्कुल भी नहीं दिखने वाली है। तो ये तो हमने सिर्फ सिंगल सिलाई लगाई है, अभी हमें इसमें डबल सिलाई लगा लेनी है, तभी ये अच्छे से फिक्स हो जाएगी। तो ये आप देख सकते हैं ये जो हमारी जिप होती है वो इसे हमें इस तरीके से उंगलियों की मदद से इस तरीके से पलट देना है। इस तरीके से पलट कर एकदम इसके किनारे से हमें एक सिलाई लगा लेनी है, तभी जो हमारी जिप है वो अच्छे से फिक्स हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने आपको निशान लगाकर दिखा दिया है। इस तरीके से हम जिप को पलट देंगे और एकदम इसके किनारे से एक सिलाई और लगा लेंगे। ये देखिए, हमें ये सिलाई एकदम नीचे तक लगा लेनी है, जहाँ तक हमारी जिप है वहाँ तक हमें ये पूरी सिलाई लगा लेनी है।
तो ये देखिए मैंने यहाँ पर सिलाई लगा ली है। अब मैं आपको ये ज़िप बंद करके दिखा देती हूँ। ये देखिए हमने ज़िप बंद कर दी। आप देख सकते हैं हमारी ज़िप बिल्कुल भी नहीं दिख रही है। ये हमारी एक तरफ की ज़िप अच्छे से लग चुकी है। अब हम दूसरी तरफ लगाएंगे। इसके लिए हम इस तरीके से कुर्ती को पलटी कर देंगे। अभी आप देख सकते हैं ये जो हमें ज़िप है इसके ऊपर लगानी है, तो हमें इस पट्टी को पकड़ के इस तरीके से कुर्ती को एक साइड में कर देना है, क्योंकि हमें ये सिलाई सिर्फ पट्टी के ऊपर लगानी है, कुर्ती के ऊपर नहीं लगानी है। तो आप देख सकते हैं ये जो हमारी नीचे की सिलाई है उसके बराबर से ही हमें सिलाई लगा लेनी है। आप देख सकते हैं दोनों सिलाइयों को हमें अच्छे से मिला लेना है, कहीं पर भी कम या ज़्यादा नहीं होना चाहिए। दोनों सिलाइयों को अच्छे से मिलाते हुए जिप के किनारे से हम पहली सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए आप देख सकते हैं दोनों सिलाइयों को हमें अच्छे से मिलाते हुए जिप के किनारे से पहली सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए मैंने यहाँ पर पहली सिलाई लगा ली है। अब मैं आपको पीछे से इसे दिखा देती हूँ। इस तरीके से जब हम जिप ओपन करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने डबल सिलाई लगाई है तो इसकी फिनिशिंग अच्छी दिख रही है, पर यहाँ पर हमने सिर्फ सिंगल ही सिलाई लगाई है, इसीलिए ये परफेक्ट नहीं लगी है। तो इसके ऊपर हमें एक डबल सिलाई लगा लेनी है। इसके लिए हम क्या करेंगे, कुर्ती को पलटी कर देंगे और जिप को ओपन कर लेंगे। कुर्ती को हम सीधा कर लेंगे क्योंकि ऊपर की तरफ से ही हमें सिलाई लगानी है। तो जिस तरीके से हमने इसके किनारे पर सिलाई लगाई थी उसी तरीके से यहाँ पर भी सिलाई लगा लेनी है। तो ये देखिए यहाँ से भी हम जिप को इस तरीके से पलट देंगे और इसके किनारे से एक सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाते समय आपको एक बात का ध्यान रखना है कि जिप के ऊपर हमें सिलाई बिल्कुल भी नहीं लगानी है, केवल इसके किनारे से ही हमें सिलाई लगा लेनी है, नहीं तो हमें जिप बंद करने में परेशानी होगी। तो ये देखिए नीचे की तरफ जब परेशानी होती है सिलाई लगाने के लिए तो जिप को हम हल्का सा बंद कर देंगे और फिर से इसकी सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए नीचे की तरफ हम इस तरीके से थोड़ा सा लॉक कर, ये देखिए दूसरी सिलाई भी हमने अच्छे तरीके से लगा ली है। अब मैं कुर्ती को आपको सीधा करके दिखा देती हूँ। ये देखिए जिप को हम बंद कर लेंगे। आप देख सकते हैं कितनी परफेक्ट तरीके से हमारी जिप लग चुकी है। ये देखने से बिल्कुल भी नहीं पता चल रहा है कि इसमें जिप लगी है, इसीलिए इसे invisible zip कहते हैं। आप पीछे से भी इसकी फिनिशिंग देख सकते हैं, ये दोनों तरफ बिल्कुल बराबर लगी है। ये देखिए ये जो हमारे एक्स्ट्रा जिप है इसे हम कट कर लेंगे। इसे कट करते समय जिप को आपको नीचे की तरफ ही रखना है, नहीं तो कभी-कभी ये निकल जाती है। तो ये देखिए मैंने इसे बराबर से कट कर लिया है। अब हम इसमें एक राउंड पट्टी लगा लेंगे। ये देखिए यहाँ पर मैंने जो पीछे का गला हमने कट कर लिया था वही पीस ले लिया है और एक डबल फोल्डेड कपड़ा भी ले लिया है। अब हम इस पीस को इसी के ऊपर रख देंगे। ऊपर की तरफ से हम एक इंच ज़्यादा ले लेंगे और इसे एज इट इज़ ड्रॉ कर लेंगे। बाहर की तरफ से भी हम डेढ़ इंच तक एक्स्ट्रा ले लेंगे और इसका शेप कट कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से आपको राउंड पट्टी निकाल लेनी है। ये हमने यहाँ पर राउंड पट्टी निकाल कर ले ली है। यहाँ से हम इस तरीके से इसे ओपन कर लेंगे और इसके किनारे से पाव इंच कपड़े को फोल्ड करके इसकी एक सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए, हमने ये पट्टी बनाकर तैयार कर ली है। अब हम इसे सेंटर से कट कर लेंगे क्योंकि हमें ये कुर्ती के दोनों तरफ लगानी है। तो ये देखिए, इस तरीके से हमें इसे कुर्ती के ऊपर रख लेना है। यहाँ से हम पट्टी को हाफ इंच अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे और पाव इंच के मार्जिन से पट्टी को जॉइंट कर लेंगे। इसी तरीके से दोनों तरफ हमें पट्टियों को जॉइंट कर लेना है। ये देखिए, यहाँ पर भी हमें हाफ इंच पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है और पट्टी को जॉइंट कर लेना है। आप देख सकते हैं दोनों पट्टियाँ मैंने यहाँ पर जॉइंट कर ली है। अब हम पट्टियों को इस तरीके से ओपन कर लेंगे और पट्टी के किनारे पर एक सिलाई और लगा लेंगे। ये सिलाई लगाने से पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड करने में आसानी होती है। ये देखिए, यहाँ पर मैंने दोनों तरफ सिलाई लगा ली है। अब हम क्या करेंगे, इसके ये जो कॉर्नर्स है यहाँ पर एक तिरछा कट लगा लेंगे ताकि हमें फोल्डिंग करने में आसानी हो। अब हम पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे और इसके ऊपर एक सिलाई और लगा लेंगे। इसी तरीके से हमें दोनों तरफ सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए, कुर्ती में हमने जिप लगाकर तैयार कर ली है। ये देखने से बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रही है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ ही बेल आइकन पे क्लिक कीजिए ताकि ऐसे ही वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.